कट्वा जिले की हीरा नगर इलाके की सैदा गाउं के पास आतंक वादियों द्वारा फाइरिंग की गई इसके बाद सुरक्षबलों ने बड़े पैमाने पर तलाशी अभ्यान शुरू कर दिया वहीं इस कट्वा ओपरेशन में एक आतंकी मारा गया है केंद्रिय मंतरी डौक्टर जितेंद्रस सिंग ने एक्स पोस्ट में इसकी पुस्टी की है जमुकश्मीर पुलिस का कहना है कि कट्वा के हीरा नगर इलाके में ग्रामेडों ने कथित तौर पर गोलियों के आवाज सुनी और ग्रामेडों द्वारा सूचना दिये जाने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची कटवा के हीरा नगर इलाके में आतंकवादियों और सोरक्षा बलों के बीच फाइरिंग हुई है जानकारी के अनुसार इस्पाइरिंग में तीन लोग घायल हुए हैं जिन्हें अस्पताल में भरते कराया गया है इस्थानिय लोगों के मताबिक आतंकवादियों की संख्यात साथ से आठ बताई चारेगी है प्रपोर्ड नहीं है वो कहां पर हमें तो सुनने पर बाइक लेकर प्रार हो चुके हैं और जो पांच है चार पांच है वो उधरी है कोई बोरा है कि किसी के गर में हैं तो आजी क्लीर अ रपोर्ड नहीं है वो कहां पर हमें तो सुनने सनाई ही नहीं अट आ रहे है कोई हम हमारे स्व उस्तुउ साभी आई हम वहां था के लिए आया उड्लों उनूहद है और मुझे लिए पता नहीं कार। कि अधर पूरा लाका जो है वो काटन कार लिए उनके साथ एसोजी के डिएएसपी साभ भी है वो भी मारे लाके में पोहुंच चुके है और बाध रुक रुक कार फाहर जो चाहर रहा है अभी को अधा घंटा पहले जो है चार-पंच फाहर हुए थे वाज अमें बाई सनाई कि अंधो हुआ। करने लिए पर नाइट अगर थे यह तरुट्राइब कर दो है कि अधिन देखना रियाता नियांसे निपाड़ा प्लाइब अधिन प्रण वह अधिन जिन लिया अधिन लिया आप अधिन जो प्रणाइब एक लाइन में होना